तो again welcome back to my channel दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होगे और थंबनेल में देख लिया होगा भाई बीएसटी यानी क्लास ट्वेल्थ का डिटेल तीन चीज़ें मैं बताने वाला हूँ जो किसी ने नहीं बताई होगी आपको। पहला तो यार कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अबाउट बीएसटी जो आपको पता होना चाहिए। दूसरा एक रोड मैप यानी आप 2024-25 का जो सेशन होने वाला है, आप स्टार्टिंग से एंड तक कैसे प्रिपेयर करने वाले हो बीएसटी को। Third that is case study आपको कहाँ पर मिलेगी फ्री ऑफ कॉस्ट में, ये सब बताऊंगा। एक एडिशनल चीज़ भी जो मैं बताऊंगा जो कि थंबनेल में मैंने नहीं लिखा है, दैट इज़ ये भाई जो प्रॉपर आप Syllabus देख रहे हो यार, क्या कहाँ से निकाल सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट प्रॉपर आपको मैं अभी निकाल के दिखाऊंगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं प्रॉपर आज की वीडियो को। तो आज हम बात करते हैं, चलिए। तो जैसे कि आप देख रहे होगे आज की जो वीडियो होने वाली वो है बीएसटी के सैम्पल पेपर के बारे में, यानी 2024-25 का जो Syllabus रहा है, इस Syllabus को सबसे पहले मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ कहाँ पर कैसे आपको निकालना है। लास्ट में आपको मैं केस स्टडी प्रॉपर बताऊंगा कहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट में केस स्टडी चैप्टर वाइज निकाल सकते हो। तो सबसे पहले आज बात करते हैं सीबीएसई Syllabus प्रॉपर कहाँ से निकलेगा। आपको क्या करना है दोस्त, आपको जाना है बच्चे, आप कोई से भी क्रोम पे चले जाओ, आपको टाइप करना है क्या, सीबीएसई, ठीक है, इतना टाइप कर दो। टाइप करते ही जो पहली वेबसाइट आएगी क्लिक करना है, कुछ इस टाइप से ओपन हो जाएगा। आप चेक करो मेन वेबसाइट प्रॉपर जो आपका फिफ्थ कॉलम है दैट इज एकेडमिक वेबसाइट, इस पे क्लिक करो। फिर आपको करना है देन इलेवेंथ टेंथ, ठीक है, नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ। आपको ट्वेल्थ वाले में जा करके ग्रुप ए पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप सब्जेक्ट्स देख पाओगे, चाहे आप आर्ट्स के स्टूडेंट हो, चाहे आप कॉमर्स स्टूडेंट हो या आप साइंस स्टूडेंट हो, तीनों के लिए Syllabus प्रॉपर इसी टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप चेक करोगे बीएसटी पे जैसे आप क्लिक करते हो प्रॉपर कोड देख लो, चैप्टर आपका प्रॉपर जो है जीरो फाइव फोर। नीचे स्क्रॉल करते हो तो सबसे पहले इलेवेंथ का है, गलती से इलेवेंथ का Syllabus मत कर लेना, ठीक है, इलेवेंथ वाले बच्चों के लिए। नीचे स्क्रॉल करते ही आओगे तो आपको आ, नीचे जाते ही आपको दिख जाएगा Business Studies 2024-25 का प्रॉपर Syllabus। आगे बात समझ कहाँ से निकालना है, कैसे करना है। यहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट में आप यहाँ पर क्लिक करोगे यार डाउनलोड हो जाएगा और सेव कर लें, ठीक है। तो अब मैं बात कर लेता हूँ प्रॉपर आपके Syllabus के बारे में और अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। तो क्या बात करने वाले हैं आज हम, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए दोस्त, आपका थियरी प्लस में प्रोजेक्ट में डिवाइड होता है Syllabus, यानी जो Syllabus आने वाला है दो पार्ट में डिवाइड होगा। एक थियरी आपकी आएगी दोस्त, क्या आएगी थियरी 80 मार्क्स की और प्रोजेक्ट आएगा 20 मार्क्स का। दोनों पे अच्छे से आपको बात करनी है। सबसे पहले जो मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक रूमर आता है कि क्या बीएसटी की दो बुक्स हैं, बच्चों को डाउट लगता है। तो भाई बीएसटी की कोई दो बुक नहीं है, एक ही बुक के अंदर दो पोर्शन में आपको इसको स्टडी करना। अच्छी बात क्या है, दोनों पार्ट इक्वली 40, 50 प्लस में 30 इस टाइप से डिवीजन कर रखा है। अगर आप चेक करें तो यहाँ पर डिवीजन कर रखा है, अगर आप थोड़ा सा देखेंगे क्या देखेंगे, चेक करें अगर आप, क्या चेक करना है, ध्यान से चेक करो। आपका part one principle and function of management, जिसके अंदर टोटल एट चैप्टर है प्रॉपर सीक्वेंस में। जो पहला, दूसरा, तीसरा, यानी तीन चैप्टर अगर आप देखोगे, ये आपको सिक्सटीन मार्क्स यानी सोलह नंबर यही दे रहे हैं दोस्त, और सोलह नंबर कम नहीं होते। आई बात समझ, ये तीन आपको चैप्टर सोलह नंबर दे देंगे। अभी तो हम प्रॉपर सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, प्लस कुछ टाइम बाद एक सीरीज आएगी जहां पर मैं आपको बताऊंगा चैप्टर वाइज कौन सा पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्या होने वाला है, टॉपिक होने वाला है, और प्रॉपर ये जो बताया जाएगा पिछले दस साल के पेपर जो अभी इस साल का हुआ, सबको प्रॉपर एनालाइज करके एक प्रॉपर रिव्यू दिया जाएगा ताकि आपको हेल्प मिले, ना को आपका टाइम वेस्ट हो। प्रॉपर आप पॉइंट टू पॉइंट वो पढ़ोगे जो कि पेपर में आता है और आएगा भी। आई बात समझ। चलिए आगे जब आप जाते हो तो चैप्टर फोर, फाइव और सिक्स, तीन चैप्टर Planning, Organizing, Staffing. यहाँ बेसिकली ये जो स्टार्ट चार से आठ है, ये बेसिकली Management के प्रॉपर फंक्शंस होते हैं जो कि प्रॉपर एक एक चैप्टर में दे रखे हैं, जो कि आप चैप्टर वन के अंदर आप पढ़ रहे होगे। अच्छी बात क्या है, इलेवन से ट्वेल्थ की बीएसटी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है अगर आप इंटरेस्ट लेके पढ़ते, इसमें श्योरिटी में दे, ठीक है। स्टार्टिंग के तीन चैप्टर फोर्टीन मार्क्स में और लास्ट के तीन चैप्टर ट्वेंटी मार्क्स में दे रखे हैं। अगर आप टोटल करते हो इसका तो आपको पचास नंबर तो यहीं मिल जाएंगे। अब बच्चे खुश हो रहे होंगे, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो बोलेंगे इसमें क्या होगा, जो बच्चे सोच रहे होंगे पास होने वाला तो बोल रहे होंगे यहीं पर ही छोड़ देंगे, आगे तो पढ़ेंगे ही, ठीक है। ऐसे नहीं करना, आपको सारा पढ़ना। पार्ट बी में अगर आप देखते हो तो पार्ट बी के अंदर जो डिवीज़न हो रखा है इसके अंदर ओनली चार ही चैप्टर हैं। लास्ट वाले का आपने नाम भी सुन रखा होगा, पढ़ भी रखा होगा ज़रूर एसएसटी के अंदर कहीं ना कहीं, Consumer Protection, ये एडिशनली डाल दिया गया है। पंद्रह पंद्रह नाम मार्क्स के डिवीज़न कर रखा है दोनों चैप्टर और थर्टी मार्क्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, यानी टोटल जो बुक का वेटेज है एट्टी मार्क्स का होने वाला है। अगेन यहाँ पर एक केस स्टडी का फंडा आता है जो कि मैंने जैसे मैंने बोला at the end of video में डिस्कस करूँगा ताकि अच्छे से बच्चे एक एक सारी चीज़ों को सुनना है आपको। आगे बात समझ, ये तो ऊपर ऊपर का डिवीज़न हो गया, ये ऊपर ऊपर का आपको बता दिया गया कि प्रॉपर क्या है, कैसे करना है, बट डिटेल में आपको एटलीस्ट मतलब एग्जैक्टली पढ़ना क्या है ये तो पता होना चाहिए, क्योंकि बीएसटी के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स हैं भरे पड़े हुए हैं। आप कोई सी बुक फॉलो करो, चाहे पूनम गांधी लो, आर के सिंगला लो, एन सी ई आर टी लो, आप जो भी लो, एक्स वाई जेड, कोई मैटर नहीं करता। मैटर करेगा कि जो टॉपिक्स सी बी एस ई ने दिए वो पढ़े आपने कि नहीं, वो ज़रूर पढ़ने, क्योंकि इतना सारा सिलेबस है। अब जो स्मार्ट वर्क करता है बच्चा वो इतना सिलेबस नहीं पढ़ता, जो पेपर में आता है सी बी एस ई के एग्जाम में उसको पढ़ना है, जो कि यहाँ पर अभी डिस्कस करने वाले हैं।
ठीक है। अगर आप देखोगे नीचे आपका प्रोजेक्ट फाइल बनता है ट्वेंटी मार्क्स का, जिसके लिए आपके स्कूल वालों से बना के रखो, वाइवा अच्छे से देना और प्रोजेक्ट फाइल टाइम पे सबमिट कर देना। ये तो आपके भरोसे है भाई प्रॉपर, ये तो आप पे डिपेंड करता है। बाकी अस्सी मार्क्स कैसे लेने हैं वो ध्यान से देखते हैं। बढ़ते हैं चैप्टर वन यानी यूनिट वन से। यूनिट वन की तरफ जब जाते हो तो आपको मैं प्रॉपर मार्क करवा रहा हूँ, मार्क कर लेना कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, प्लस में इंपॉर्टेंट क्या है पेपर के पर्सपेक्टिव से। Management की तरफ जब बात करते हो तो आपको ध्यान रखना है कुछ चीज़ें जो कि नहीं छोड़नी, हंड्रेड एंड वन परसेंट पढ़नी। पहला, Management का यार मीनिंग तो पढ़ना ही है, ठीक है। Management का मीनिंग के साथ साथ जब आप आगे जाते हो तो आपको दोस्त इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी दो टॉपिक होते हैं, इसको रीड करना है। ऑब्जेक्टिव इसके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तीन ऑब्जेक्टिव होते हैं, तीनों पढ़ने हैं और इम्पोर्टेंट्स हो गए। आगे बात समझ, ये टॉपिक्स नहीं छोड़ने। Management as a art science profession एक रीड कर लो, इसका एक जर्नल क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है, तो इसको रीड कर लो, इनफ। जब आप बात करते हो लेवल ऑफ Management की, यहाँ पर three types of level of management पढ़ते हो, टॉप, मिडल, लोअर। तीनों के क्या क्या पता होना चाहिए, नाम पता होना चाहिए कौन किसके अंदर आता है, देन तीन तीन फंक्शन क्या परफॉर्म किए जाते हैं। आगे बात समझ, जो आपका Management ऐसा ये जो टॉपिक दे रखा है explain the function of management, इसको आप क्या कर सकते हो, इस टॉपिक को आप क्या कर सकते हो दोस्त, स्किप कर सकते हो। रीज़न, क्योंकि चैप्टर वाइज इसको पढ़ना है तो इस पे आपको टाइम नहीं बिताना, आपको स्किप कर देना ये टॉपिक, क्योंकि आगे जाके आप डिस्कस करोगे ये प्रॉपर चैप्टर। आगे जब जाते हो कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन में मीनिंग पढ़ लो और इंपॉर्टेंस पढ़ लो बस, और कुछ नहीं पढ़ना। मीनिंग पढ़ लो और इंपॉर्टेंस पढ़ लो बस। ये चैप्टर वन की कहानी यानी यूनिट वन की कहानी खत्म। यूनिट टू की जब आप बात करते हो तो आपके पास प्रिंसिपल ऑफ Management आता है। अच्छी बात या पॉजिटिव पॉइंट अगर मैं इसका डिस्कस कर लूँ अभी, क्योंकि बाई लास्ट में बताया जाता है बच्चों को, बहुत देर हो जाती है। क्या है यहाँ पर बेसिकली दो बेसिकली साइंटिफिक यानी कह लो दो पर्सन है जिन्होंने अपने अपने प्रिंसिपल निकाले। नाम की अगर मैं बात करूँ, एक फियोल था और एक टेलर। आपके पेपर में दोनों में चॉइस आता है, छः मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। झूठ कह रहा हूँ तो सीबीएसई का पेपर उठा के देख लो, यहाँ से छः मार्क्स का क्वेश्चन बनना है, या तो फियोल के प्रिंसिपल कर लो या टेलर के, दोनों पढ़ने की ज़रूरत नहीं, जो आपको अच्छा लगे वो पिक करो, क्योंकि इसके अंदर आपके टोटल फोर्टीन प्रिंसिपल्स हैं, इसके अंदर एट प्लस टेक्निक्स है जिसके अंदर पार्ट्स बना रखे हैं। तो जो आपको अच्छा लगे, क्योंकि आपको जो क्वेश्चन आएगा रैंडम कुछ भी दे सकता है, तो या तो फियोल के सारे प्रिंसिपल करके जाओ या तो ये, क्योंकि सिक्स मार्क्स तो आपको मिलने हैं कन्फर्म। और सीबीएसई दो हज़ार तेईस चौबीस का पेपर भी उठा के देख लेना, उसमें भी सेम इसी टाइप से क्वेश्चन आया है। सिक्स मार्क्स का वेटेज का क्वेश्चन आता है, थ्री प्रिंसिपल आपको डिफाइन करने को देता है छः मार्क्स, सिंपल, और कुछ नहीं देखना, और कोई क्वेश्चन नहीं बनना। आगे जब जाते हो Business Environment, Business Environment से सबसे पहले तो यार इसका मीनिंग पढ़ लो, What is the business environment. दूसरा जो यहाँ से क्वेश्चन आता है दैट इज डायमेंशन। इसकी भाई डायमेंशंस होती है पांच टाइप की, इकोनॉमिक, सोशल, टेक्नोनिकल, पॉलिटिकल और लीगल। इनको अच्छे से पढ़ के जाओ। डीमोनेटाइजेशन यार बचपन से आपको आता ही है, इसके बारे में तो आपने भरपूर पढ़ रखा होगा, एक रीड कर लेना, दैट्स इट। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं। Planning की जब आप बात करते हो, Planning में तो यार मैं आपसे शर्त लगा सकता हूँ क्वेश्चन का। दो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, लिख लो, मार्क कर लो कौन कौन से बेटा। सबसे पहला Planning की लिमिटेशन, ठीक है, प्लस में Planning का प्रोसेस। ये टॉपिक ना आए ऐसा होता नहीं है कभी भी एग्जाम में, ये मस्ट है, ये देगा आपको अच्छे खासे वेटेज में, केस स्टडी में भी दे सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। अगला Planning के टाइप पढ़ने, दो टाइप के प्लान होते हैं, सिंगल यूज और स्टैंडिंग, दोनों में डिफरेंस पढ़ के जाओ। तीन टॉपिक, लिमिटेशन, Planning का process, then single use planning, standing plan. Direct वो मुद्दा बताऊंगा जो पेपर में आना है, वही पढ़ना आपको। आगे जाती हो Organizing। Organizing के अंदर सबसे पहले Organizing का मीनिंग, मीनिंग तो हर जगह पढ़ना ही पढ़ना है। आगे जाओगे तो Organizing का प्रोसेस देख लेना, कम इंपॉर्टेंट है बट जो इंपॉर्टेंट है that is structure of organisation. एक होता है फंक्शनल और डिविजनल, इसमें तो आप मैं ऐसे शर्त लगा सकता हूँ क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन आएगा फंक्शनल या डिविजनल से केस स्टडी आएगी, केस स्टडी आएगी, केस स्टडी ध्यान रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, केस स्टडी आएगी आइडेंटिफिकेशन को करने। फॉर्मल और इनफॉर्मल में क्या पढ़ के जाना है, डिफरेंस पढ़ के जाना है। आगे जाते हो तो डिलीगेशन और डिसेंट्रलाइजेशन दोनों में डिफरेंस पढ़ लो, दोनों में डिफरेंस पढ़ लो, क्लियरिटी हो जाए। अलग अलग पढ़ने की जरूरत नहीं, डिफरेंस पढ़ लो, क्लियर खत्म। आगे जाती है Staffing। Staffing के अंदर आपको जो पढ़ने हैं थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है, टाइम कंज्यूमिंग है, बट आपको सिक्स मार्क्स तक दिलाता है। पर सबसे पहले इंपॉर्टेंस तो देखना ही देखना है Staffing के। Staffing का प्रोसेस और रिक्रूटमेंट प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लेना, as well as selection process और लास्ट में ट्रेनिंग के जो तीन पार्ट होते हैं, off job training, on on job, on the job training, off the job training, दो टॉपिक्स आप देखने को मिल जाएंगे आपकी बुक्स में, दोनों को करना। आगे जब जाओगे तो भाई इसी चीज़ को बता रखा है। Directing के अंदर, Directing के अंदर इसको मार्क कर लो। Directing के अंदर दो टॉपिक, मोटिवेशन, कम्युनिकेशन और लीडरशिप। यहाँ से तीनों में से, तीनों टॉपिक में से छः मार्क्स का एक क्वेश्चन बनेगा। या तो कम्युनिकेशन के बैरियर, या लीडरशिप का एक कोई भी technique, autocratic, democratic, laissez faire करके प्रॉपर, या तो मास्लो थ्योरी, इन तीन में से एक क्वेश्चन देता है छः मार्क्स का, कंफर्म। आगे जाते हो that is Controlling, part one यहीं पर ही खत्म होता है। Controlling में जो आपको पढ़ना है, Controlling में Planning से रिलेटेड एक टॉपिक है that is relation between planning and controlling, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, ये आपको पढ़ना है। और स्टेप ऑफ Controlling यानी इसका प्रोसेस हो गया Controlling का, ये ज़रूर है, मस्ट है। अगर यहाँ तक देखते हो तो पचास नंबर आपके पक्के हो गए। इसमें केस स्टडी भी होंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन भी होंगे, प्रॉपर डिटेल वीडियो आपको मिलेगी सून। आप कमेंट करें तो आपको प्रॉपर मैं प्रॉपर छाट करके लिख करके पीडीएफ रेडी करके आपके लिए लेके आ जाऊंगा प्रॉपर, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं पार्ट बी के अंदर थोड़ा सा डिफरेंट होता है, जो कि आप पढ़ते हो वन टू एट, ये तो ईजिली समझ आ जाता है, बट इसमें थोड़ा सा बच्चे को दिक्कत होता है क्योंकि अकाउंट्स मिस हो जाते हैं, इसमें अकाउंट्स मिक्स किया जाता है। प्लस में यहाँ पर एक न्यूमेरिकल का भी फॉर्म बन जाता है। सबसे पहले तो यार मैनेज Financial Management का मीनिंग और ऑब्जेक्टिव पढ़ना है। तीन टाइप के डिसीजन होते हैं, इन्वेस्टमेंट, फाइनेंसिंग और डिविडेंड। तीनों के मीनिंग और फैक्टर्स मस्ट इंपॉर्टेंट है। फाइनेंशियल Planning क्या होता है ये भी पढ़ना है। कैपिटल स्ट्रक्चर का यहाँ से एक न्यूमेरिकल देखने को मिल जाता है आपको, ई बी I T करके एक बोला जाएगा, सिखाऊंगा आपको मैं सून। फिक्स्ड और वर्किंग कैपिटल के फैक्टर्स पढ़ने हैं, दैट्स बड़ा लग रहा होगा बट धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करोगे डे टू डे लाइफ में, डे टू डे डेज में प्रॉपर, तो ख़त्म हो जाए। अगला फाइनेंशियल मार्केट। Financial Market की जब वो बात करते हो तो यहाँ पर आप कैपिटल मार्केट और प्राइमरी दोनों के बारे में पढ़ लो, और स्टॉक एक्सचेंज से क्वेश्चन देखने को मिलता है, दैट इज सेबी, पढ़ के जाओ, खत्म। आगे जैसे मैंने बता दिया सेबी मार्केटिंग से भी भाई सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन मिलने वाला है। यहाँ पर एक कंसेप्ट होगा मार्केटिंग मिक्स, यानी फोर पीस आते हैं, इनको पढ़ के जाना है, दैट्स इट। इसके अलावा कोई भी कंसेप्ट यहाँ से पेपर में देखने को नहीं मिलेगा, इनमें से ही मिलेगा क्योंकि यही है पूरा चैप्टर। लास्ट में आपका Consumer Protection, Consumer Protection से दो चीज़ें पूछता है, Consumer Protection एक्ट जो दे रखा है, प्लस में कहाँ पर आप केस फाइल कर सकते हो और कौन-कौन सी रेमेडीज़ अवेलेबल हैं अगर कोई भी कंज्यूमर के साथ दिक्कत हुई तो। तो ये टोटल आपका क्या हो गया, Syllabus हो गया ना। पहला तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होगी, दूसरा आया था मैंने बोला था रोड मैप। रोड मैप का मतलब है पढ़ना कैसे, क्या इसको रीड करना है क्या सर, क्या इसको लिख लिख के देखना है। तो बेस्ट वे अगर मैं बताऊं, इसको देखो, आपको मॉर्निंग टाइम, अगर आप मॉर्निंग में उठने वाले बच्चे हो तो मॉर्निंग में रीड करो एक बार। रीड करने के बाद इसके पॉइंट्स जो होते हैं, जिसे आप की पॉइंट्स कहते हो, इसको लिख करके देखना, इसको लिख करके देखना है। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, क्योंकि दिक्कत होगी आपको, दिक्कत हंड्रेड एंड वन परसेंट होगी क्योंकि भूल जाओगे आप लोग। और स्टार्टिंग से पढ़ना है, जैसे आप अकाउंट्स का ट्यूशन ले रहे हो, इकोनॉमिक्स का ट्यूशन ले रहे हो, मैथ्स का ट्यूशन ले रहे हो, सिमिलरली मैं नहीं कह रहा बी एस टी का ट्यूशन लो, यूट्यूब से पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट आपको ये डेली बेसिस पे एक घंटा, आधा घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट ज़रूर देने हैं। इसका बेनिफिट आपको दिसंबर, जैन जो भी एग्जाम हो गया, आप फोड़ के आओगे एग्जाम में, देख लो। पॉइंट्स पढ़ो, रीड करो, लिख के देखो, पॉइंट्स पढ़ो, लिख के देखो, ठीक है। केस स्टडी रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे आपको, केस स्टडी को कैसे सॉल्व करना है, क्या होता है प्रॉपर, इसका एक डेडिकेट वीडियो मिलेगा आपको। जैसे मैंने बोला था केस स्टडी में मैं आपको बताऊंगा कहाँ पर मिलेगी, आपको कहाँ जाना है। अगेन आ जाओ क्रोम पे आ जाओ, कहाँ पर आ जाओ, क्रोम पे आ जाओ। कहाँ पर जाना है, सेम वेबसाइट पे जाना है एकेडमिक। यहाँ पर आपको जाना है, आपको कहाँ पर question bank class 12 business studies पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पर देखो chapter wise with solution, chapter wise with solution case study है न्यूमेरिकल फॉर्म में, यानी एमसीक्यू फॉर्म में, ठीक है। आ रही है बात समझ। इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं जो कि आप प्रैक्टिस कर सकते हो। ये प्रॉपर सीबीएसई ने दिया है। प्लस आगे और जाओगे तो यहाँ पर आपको Again additional paper, question paper भी देखने को मिल जाएंगे, आप चेक कर सकते हो। ट्वेल्थ के पी वाई क्यूज़ आपको दो दो ईयर के दे रखे, ठीक है। ये तेईस चौबीस का दे रखा है, यहाँ बाईस तेईस का दे रखा है, नीचे आप देखोगे तो ग्यारह बारह इक्कीस बाईस। यहाँ पर आपको प्रॉपर कुछ नहीं करना, मार्किंग स्कीम तक जैसे आप चेक करो पी वाई क्यू ओपन हो गया, प्रॉपर सी बी एस ई का पेपर है, मार्किंग स्कीम भी इसके साथ आपको मिल जाएगी। ऐसे आप हर एक सब्जेक्ट का डाउनलोड कर सकते हो, चाहे अकाउंट्स हो चाहे इकोनॉमिक्स हो। ऐसे रिलेटेड कोई भी डेडिकेटेड वीडियो चाहिए रिलेटेड टू कॉमर्स ज़रूर कमेंट करके बताओ, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना, क्योंकि यार बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और कंटेंट ढूंढने में। ऐसी वीडियोस लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर वीडियो अच्छी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and keep watching CYCONCEPT। जय हिंद, जय भारत।